Hello friends, C S Utkarsh this side. तो आज मैं आपके लिए गाइडलाइन आंसर्स का सोल्यूशन लेकर आया हूँ आपके एफ सी एम पेपर का, जो कि हमारा दिसंबर 18 का है एंड मॉड्यूल 2 में हमारा वो रिलेट करता है आपका। तो बेसिकली फ्रेंड्स, आज जो हमारा ये वीडियो होगा इसके अंदर हम ऑल न्यूमेरिकल्स जो भी आपके दिसंबर 18 में आए थे वो हम डिस्कस करके चलेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपका पेपर में थ्योरी का जो पोर्शन आता है वो 70 मार्क्स का आता है और practical का आता है आपका 30 मार्क्स का, टोटल आपका हो जाता है 100, ठीक है। बट practical में आपका एक 15 मार्क्स में आपका ऑप्शनल भी होता है। तो हम जो डिस्कस करने जाएँगे वीडियो में, हम 45 मार्क्स का डिस्कस करने जाएँगे, ठीक है ना। क्योंकि आपको भी पता होगा फ्रेंड्स, ये सब पॉसिबिलिटीज़ रहती है कि ये फ्यूचर्स में भी आपके अटेम्प्ट में क्वेश्चंस आ जाते हैं। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स इसी के साथ हम इसका शुरुआत करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, सबसे पहले हम न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे इसके, और वो काफ़ी स्कोरिंग भी रहते हैं, ठीक है ना। तो सबसे अब इसमें क्वेश्चन नंबर 2 बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है? Question number 2, X limited issues 1000 6% preference shares of rupees 100 each redeemable, redeemable after a maximum period of 20 years at a face value, ठीक है। कहता है फ्लोटेशन कॉस्ट है 4 रुपये और find the cost of capital. हमारे को फ्रेंड्स कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालनी है। प्रेफरेंस शेयर्स की बात कर रखा है, तो हम प्रेफरेंस शेयर्स पे जिसकी आपको फ्रेंड्स पता होगा डिविडेंड देते हैं, ठीक है। और अभी फ्लोटेशन कॉस्ट ये है कि अगर हम अभी अगर पैसा रेस करते हैं तो हमारे हाथ में 100 रुपये अगर रेस करते हैं तो 4 रुपये कट के 96 रुपये हमारे हाथ में आते हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स हमने एक फार्मूला पढ़ा था इसका, अगर आप लोगों को ध्यान हो तो हम कॉस्ट निकालेंगे। कॉस्ट कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स? डिविडेंड प्लस यहाँ पर क्या आता है फ्रेंड्स, न्यूमरेटर में जो भी हमने फंड्स को यूज़ किया, ठीक है ना। तो डिविडेंड हमारी फंड्स को यूज़ करने की कॉस्ट कितनी है, तो डिविडेंड पे किया plus redeemable value minus issue price divided by on an average हमने कितना फंड यूटिलाइज किया divided by the initial price plus redeemable value divided by 2, ठीक है। ये आप फॉर्मूला ध्यान रख लीजिएगा। अब हम इसमें अपनी वैल्यू पुट करेंगे। चलिए, सबसे पहला डिविडेंड कितना हो गया फ्रेंड्स? डिविडेंड हो गया सौ, सौ, सौ पे छः परसेंट आपका छः रुपये आ गया, ठीक है। हमने अभी अगर हम लेंगे पैसा तो 96 रुपये आएगा हमारे पास, और देंगे हम कितना, पूरे 100 रुपये देंगे, तो redeemable value minus issue price 94 divided by N, कितने सालों के लिए ले रहे हैं हम, 20 ईयर्स के लिए, डिवाइडेड बाय, और ऑन एन एवरेज हम कितना फंड यूज़ कर रहे हैं, मतलब 100 प्लस 96 डिवाइडेड बाय 2। तो इसका फ्रेंड्स क्या सोल्यूशन आ जाएगा, आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका जो आ जाएगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जो कि है six point double three percent, ठीक है।
चलिए, तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये थ्री मार्क्स का आपका क्वेश्चन था, ठीक है ना। आ, मैं लेटर ऑन आपसे पैटर्न भी डिस्कस कर लूँगा जिससे आपको एक अवेयरनेस हो कि आपका पेपर किस तरीके से ये डील करता है, ठीक है। चलिए, सिंपल सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये, ये भी रीऑर्डर लेवल आपको निकालना है, मिनिमम लेवल निकालना है, एवरेज स्टॉक लेवल निकालना है, ठीक है ना। एवरेज स्टॉक का तो आपको पता ही है फ्रेंड्स, जब हम किसी दो चीज़ को डिवाइड कर देते हैं टू से तो वो उसका क्या आ जाता है, एवरेज आ जाता है। Then reorder level and minimum level, हमारे को इसका फॉर्मूला विद लॉजिक पता होना चाहिए जिससे कि हमारे को इसका रिटेंशन ना करना पड़े। तो फ्रेंड्स रीऑर्डर लेवल क्या होता है, रीऑर्डर लेवल ये होता है कि अगर हम मैक्सिमम कंजम्पशन और मैक्सिमम डिलीवरी टाइम भी लग जाए ऑर्डर आने में तो भी हमारा वो लेवल हमारे को चाहिए, मेंटेन करना होगा, ठीक है। और ऐसे ही मिनिमम लेवल क्या है कि हमारा रीऑर्डर लेवल था, उसके बाद अगर जो सामान है वो नॉर्मल टाइम लगता है उसे आने में तो भी वो चला जाएगा, तो भी हमारे पास ये मिनिमम लेवल बचना चाहिए, ठीक है। चलिए, अभी अगर ऐसे कोई समझ में ना आया तो कोई बात नहीं, जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जब हम अगर रीऑर्डर लेवल बोलता है तो रीऑर्डर लेवल निकालने के लिए क्या फॉर्मूला आएगा, maximum consumption into the maximum delivery period. कि अगर एक सामान को हम पिछहत्तर यूनिट्स पर वीक यूज़ करते हैं और उसको रीऑर्डर लेवल छः वीक मैक्सिमम लग जाता है आने में, तो हमारा जो रीऑर्डर लेवल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 450 यूनिट्स, ठीक है। अच्छा, उसी तरह मिनिमम लेवल निकाला है। मिनिमम लेवल का मतलब हो गया कि भाई ए, हमारे पास रीऑर्डर लेवल का तो है ही, रीऑर्डर लेवल कितना हो गया आपका 450 यूनिट्स माइनस नॉर्मल कंजम्पशन जो आपकी होती है उसको आप माइनस कर दीजिए, तो नॉर्मल आपका 50 यूनिट्स है और एवरेज निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसका एवरेज ले लेंगे four plus six divide by two is equal to ten, ten का डिवाइड बाय टू फाइव, तो मल्टीप्लाई बाय आपने फाइव कर दिया तो ये कितना आ जाएगा आपका, फोर फिफ्टी में से आप टू फिफ्टी माइनस कर देंगे तो आपका रीऑर्डर लेवल आ जाएगा, ओ सॉरी आपका मिनिमम लेवल आ जाएगा टू हंड्रेड का, ठीक है। आ, अब बस इसी तरीके से अब हमारे को एवरेज स्टॉक निकालना होगा। एवरेज स्टॉक निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है एक तरीके से मिनिमम, आप इसमें भी कर सकते हो कि मिनिमम लेवल जो आपको मेंटेन करना है और इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जिसे हम ई ओ क्यू भी बोलते हैं डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। तो कैसे करेंगे अब हम, मिनिमम लेवल हमने निकाला, minimum level plus E O Q divided by two. तो मिनिमम लेवल हमारा कितना था, मिनिमम लेवल हमारा 200 यूनिट्स हमने निकाली और जो रीऑर्डर लेवल है आपका वो हमने तो 450 निकाला था, पर हमारे को ई ओ क्यू की क्वांटिटी चाहिए जो कि हमारे को उसने दे रखी है 300 यूनिट्स, 300 यूनिट्स डिवाइडेड बाय टू, तो ये कितना आ जाएगा आपका फ्रेंड्स 350 यूनिट्स, ठीक है।
चलिए, तो फ्रेंड्स ये छोटे छोटे सिंपल से क्वेश्चन हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं आपका आपका एग्जाम में स्कोरिंग करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बोलता है ये, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है आपका कि आपको डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज निकालना है। फ्रेंड्स तो डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज का क्या फॉर्मूला होता है आपका? डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज का फॉर्मूला होता है आपका कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। तो बेसिकली इसका क्या मतलब होता है कि ये जो इंटरेस्ट का बर्डन है वो इन दोनों को कितना दूर लेके चला जाता है, ठीक है। तो क्योंकि अगर आप देख रहे हैं कि फिक्स्ड कॉस्ट एक की पाँच लाख है और एक की दस लाख है, ठीक है ना। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, मैं एक आपको ये बेसिकली जैसे ये भी गाइडलाइन आंसर बता रहे हैं, तो गाइडलाइन आंसर का मतलब होता है कि सिर्फ टू गाइड आपको कर रहे हैं, ये एक प्रॉपर आंसर नहीं है कि अगर आप सोचें कि सिर्फ जो ये गाइडलाइन आंसर दे रहा है हमारे को इसी के बेसिस पे सॉल्यूशन होगा, तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपको प्रॉपर तरीके से इसको टेबलेट फॉर्म में आपको करना होगा। बस मैं एक थोड़ा सा लॉजिक आपको क्लियर कर रहा हूँ जिससे कि अगर आपको कोई क्वेश्चन समझने में अंडरस्टैंडिंग नहीं बनती हो तो वो आप उसको उस तरीके से कर सकते हैं। और आपके एग्जाम भी आने वाले हैं तो अब मैं एक्सपेक्ट भी करता हूँ कि आपसे आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी, ठीक है। चलिए तो फ्रेंड्स सबसे पहले अगर हम मैं बात करूँ तो आपके पास सेल्स दे रखा है, उसमें से आप वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो आपका कॉन्ट्रीब्यूशन आ जाता है। देखिए फ्रेंड्स हमारे को अपने दिमाग में फॉर्मूला रखना पड़ेगा कि हमारे को क्या रिक्वायर्ड है, हमारे को उस क्वेश्चन में से वो चीज़ें निकालनी पड़ेगी। फिर हम इंटरेस्ट कॉस्ट माइनस करते हैं तो हमारा सॉरी कंट्रीब्यूशन में से जब हम फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करते हैं तो हमारा ईबीआईटी आता है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इसमें फॉर्मूले में कि भाई बीस लाख की सेल है, वेरिएबल कॉस्ट फोर्टी परसेंट है, तो अगर आपने इसका ये फोर्टी परसेंट कितना आ गया आपका एट लैक्स, तो एट लाख माइनस करा तो आपने बारह लाख आ गया। बारह लाख, बारह लाख में से अगर आपने पाँच लाख माइनस कर दिया तो ये आपका कितना आ जाएगा सात लाख, ठीक है। तो कंट्रीब्यूशन आपका आ गया बारह लाख और ये आ गया आपका सात लाख ई बी I T, ठीक है। तो बारह लाख डिवाइडेड बाई सात लाख करेंगे, ऐसे ही इसमें कितना हो जाएगा पच्चीस साढ़े सात लाख, साढ़े सात लाख, सत्रह लाख पचास हज़ार डिवाइडेड बाय और दस लाख की कॉस्ट है तो साढ़े सात लाख। अब जब आप इसके सॉल्व करेंगे तो फ्रेंड्स जितना ज़्यादा इनमें जो रिस्क आएगा, जैसे एक आता है वन पॉइंट सेवेंटी वन और एक आ जाता है आपका टू पॉइंट थर्टी थ्री, तो फ्रेंड्स कौन सा सबसे ज़्यादा रिस्क है, जो फर्म हमारी वाई लिमिटेड है is more riskier, ठीक है। चलिए question number D friends factoring से रिलेटेड करता है, जिसमें हम रिसीवेबल्स को अपने मैनेज करते हैं, ठीक है। तो इसका भी फ्रेंड्स बेसिकली एक आपको, मुझे नहीं पता कि गाइडलाइंस आंसर में इस तरीके के प्रोवाइड करते हैं नहीं करते हैं, बट फ्रेंड्स हमारा जो पैटर्न होना चाहिए वो जैसे रेवेन्यू लिखेंगे हम इसमें, ठीक है, माइनस करेंगे कॉस्ट और फिर हम देखेंगे जो भी हमारा नेट बेनिफिट है, ठीक है ना, कि वो अगर यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू आती है तो हम फैक्टरिंग का ऑप्शन लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। ये हमारा एक फॉर्मेट होना चाहिए जिससे हम कन्वे करेंगे अपना। तो एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, उसके बाद हम इसको सॉल्व करते हैं। The the present पढ़ते हैं the present credit term कि अभी हम क्या देते हैं उसको। इसका मतलब फ्रेंड आपको पढ़ना आना चाहिए कि अगर आप 10 दिन में पैसा दे दोगे तो एक परसेंट का डिस्काउंट, नहीं तो आप 30 दिन में पैसा दीजिए। चलिए ठीक है, तो ये मोटिवेट करता है कि जितना ज़्यादा आप डिस्काउंट दोगे कस्टमर को वो उतना जल्दी आपको पेमेंट करेगा और आपका वर्किंग कैपिटल मैनेज हो जाएगा। एनुअल सेल अभी इनकी 40 लाख रुपए की है, ठीक है। Its average collection period is twenty days, ठीक है। Its variable cost and average total average cost to sales is this this, मतलब कि जो वेरिएबल कॉस्ट है वो पचासी परसेंट है और जो फिक्स्ड कॉस्ट वगैरह मिलाकर जब कॉस्ट आ जाती है तो वो पॉइंट नाइन्टी फाइव हो जाती है, ठीक है ना। एवरेज टोटल कॉस्ट के अंदर क्या होगा आपका, variable cost plus fixed cost शामिल हो गई, ठीक है। चलिए, and cost of capital is ten percent, the proportion of sales on which customer currently discount is point fifty, और जो अभी हम डिस्काउंट दे रहे हैं उसको वो पॉइंट फिफ्टी का है। चलिए, ये तो है फ्रेंड्स अभी की सिचुएशन। उसके बाद हमारा क्या प्रपोजल है वो इसके अंदर बताएगा। क्या बता रहा है, X limited is considering relaxing the discount terms to the, हम कह रहे हैं उसको कि हम तुझे दो परसेंट का डिस्काउंट देंगे, मतलब हमने क्या किया, डिस्काउंट को बढ़ा दिया। अब डिस्काउंट को बढ़ाने का क्या कुछ हमारी सेल्स वगैरह इंप्रूव होगी या नहीं, वो क्वेश्चन बताएगा, हम पढ़ेंगे उसको। Such relaxation expected to the increase in sales, मतलब हमारी जो सेल्स है वो पाँच लाख से बढ़ जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए okay, reduce the average collection period, अभी जो हमारा एवरेज कलेक्शन पीरियड था बेसिकली इस ट्वेंटी डेज, जो कि रिड्यूस हो जाएगा चौदह दिन में, ठीक है। और जो हमारा डिस्काउंट सेल्स है वो पॉइंट एट्टी है। चलिए, what will be the effect of the discounting policy का क्या इफेक्ट होगा हमारे कंपनी के प्रॉफिट पे, और हमारे को 360 दिन लेके चलने हैं, मतलब हमारे को 300 दिन नहीं लेने। क्वेश्चन ने बता दिया कि 365 या 300 नहीं, आप 360 डेज लेकर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, तो अब हमने जैसे फ्रेंड्स क्वेश्चन पढ़ लिया, अब हमारे को ऐसे समझ में नहीं आ पा रहा कि हमारे को किस तरीके प्रोसीड करना है। जैसे मैंने आपको वो टेबलर टेबलर बताया था, आप उसके हिसाब से करेंगे, आपको कोई इशू नहीं आने का। तो सबसे पहले फ्रेंड्स रेवेन्यू निकालेंगे। रेवेन्यू में अभी आपने देखा कि अभी हम पाँच, अगर बेसिकली अगर हम देखें तो हमारी जो अभी रेवेन्यू है इंक्रीज इन सेल्स बाय पाँच लाख, तो पाँच लाख से हमारी रेवेन्यू बढ़ जाएगी, ठीक है ना। और हमारा जो इस पर प्रॉफिट का रेशियो है, उसने भी हमारे को बताया था, ये रहा वेरिएबल कॉस्ट है पॉइंट एट्टी फाइव, तो इसका मतलब क्या हो गया हमारा पॉइंट फिफ्टीन, आप उसको ले सकते हैं कि पंद्रह परसेंट का आपका कंट्रीब्यूशन हो गया, क्योंकि जब सेल्स में से आप वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो आपका कंट्रीब्यूशन आ जाता है, ठीक है। तो अगर हम कंट्रीब्यूशन लेंगे तो पाँच लाख की सेल बढ़ेगी। देखिए यहाँ पर पाँच लाख बोला है तो हमने उसको पॉइंट पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दिया, ये कितना आ जाएगा आपका पाँच लाख का पंद्रह परसेंट हो जाएगा आपका पचहत्तर हज़ार रुपये, ठीक है। तो एक तरीके से इतनी हमारी रेवेन्यू बढ़ जाएगी। चलिए ठीक है, अब फ्रेंड्स दूसरी चीज़ है जो हमारा रिसीवेबल्स में पैसा ब्लॉक रहा था, ठीक है ना, जिसको हम इन्वेस्ट कर सकते थे कहीं, वो ब्लॉक नहीं होगा, क्योंकि अब हमारे को कस्टमर पहले 20 दिन में पैसा देते थे और अब 14 दिन में पैसा देने लगे हैं, तो हमारे को एक तरीके से 6 दिन की बचत हो गई। तो अब हम निकाल लेते हैं कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट इन रिसीवेबल है उसकी वजह से जो रिडक्शन हो गया उसमें कितना फ़ायदा हुआ, ठीक है ना, क्योंकि उस I think आपको मैंने बताया था उसमें रेट भी कितना देर का, हाँ ये देखिए cost of capital is ten percent, हम उस पर दस परसेंट कमा लेते हैं। तो अभी अगर हम निकालें कि आपका अभी ब्लॉक कितना रहता था फंड, सबसे पहले हमारे को निकालना पड़ेगा ना कितना, तो अभी आपकी 40 लाख की सेल थी, ठीक है, और उसमें आपका पिचानवे जो भी टोटल सेल आपने करते थे इतना आपकी कॉस्ट लग जाती थी, भाई इसका पैसा आपको अरेंज करना है, मल्टीप्लाई बाय, मल्टीप्लाई बाय आपका 20 दिन आपका पैसा ब्लॉक रहता था 360 दिन के हिसाब से। तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स दो लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह। फॉर सिंप्लीफिकेशन, जिससे फ्रेंड्स लंबा वीडियो ना बन जाए, कैलकुलेशन तो आप भी सॉल्व कर सकते हैं, बट मैं सिर्फ लॉजिक पर फोकस करने के लिए ये चीज़ें सॉल्व कर रहा हूँ आपके लिए, ठीक है ना। चलिए, तो ये तो अभी हमारा हो गया एग्जिस्टिंग। अब प्रपोज्ड में क्या हो जाएगा, ये थोड़ा सा फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, आप इसको देखिएगा। प्रपोज में क्या हो जाएगा, हमारी सेल्स 40 लाख तो थी ही थी, उसके बाद 5 लाख और बढ़ जाएगी, ठीक है। अब एक बात बताइए फ्रेंड्स, जब आप 5 लाख को सेल्स बढ़ाएंगे तो ये थोड़ी ना है कि आपके जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस है वो भी बढ़ जाएंगे। कॉमन सेंस ही बात है कि भाई जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं वो तो वो ही रहेंगे, ठीक है ना। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम प्रपोज्ड इन्वेस्टमेंट निकालेंगे, आप इसको ध्यान में रखिएगा। तो प्रपोज्ड हम निकालेंगे, प्रपोज्ड is equal to 40 lakh पे आपका पॉइंट नाइन्टी फाइव इतना पैसा रहता था, प्लस अब 5 लाख पर आपका 0.85, मतलब जो वेरिएबल कॉस्ट आपकी लगी है सिर्फ उतना ही। और अब 14 दिन से मल्टीप्लाई भी नहीं होगा, अब ओ सॉरी, अब 20 से दिन से नहीं मल्टीप्लाई होगा, अब 14 दिन से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, डिवाइडेड बाय 360, तो ये आपका आ जाता है I think one lakh sixty four तीन सौ छः। मतलब आप राउंड ऑफ कर सकते हैं, उसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, अब हम पैसों वैसों का नहीं खेलेंगे, ठीक है ना इतना। तो चलिए अब फ्रेंड्स इसका डिफरेंस ले लेंगे जो अभी हमने फर्स्ट निकाला था और सेकंड का, तो ये आपका डिफरेंस आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा आपका दो लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह माइनस एक लाख चौंसठ हज़ार तीन सौ छः, ठीक है। उसके बाद ये आ जाएगा आपका चार छः आठ एक जीरो, ठीक है, सॉरी मोटा मोटा पाँच आना चाहिए, ग्यारह में से छः गए, मतलब आप उसको देख लीजिएगा कैलकुलेशन को जो भी है, ठीक है ना। अब आप ये मान के चलिए कि हमारा उस पर फिर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा देंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाने के बाद हमारा क्या आंसर आ जाएगा, four six eight one rupees. Basically हमारा क्या होगा, रिडक्शन हो गया इन इन्वेस्टमेंट। इसका क्या मतलब हुआ, जब रिडक्शन इन इन्वेस्टमेंट हो गया इसका मतलब क्या हुआ, सेविंग। क्योंकि आपने पढ़ा होगा फ्रेंड्स, पैसे का ना जाना भी तो आना ही होता है। तो अब ये हमारा बच गया। अभी तक फ्रेंड्स हम रेवेन्यू की बात करके चल रहे हैं, उसके बाद जब हम कॉस्ट की बात करेंगे। अब फ्रेंड्स कॉस्ट क्या है, अब कॉस्ट क्या है फ्रेंड्स, पहले आप एक परसेंट का डिस्काउंट देते थे, अब आप दो परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है। तो पहले जो एक परसेंट का डिस्काउंट था वो आप चालीस लाख की सेल पे देते थे और अब आप पैंतालीस लाख की सेल पर दो परसेंट का डिस्काउंट देंगे। तो चालीस लाख की सेल है, एक परसेंट का डिस्काउंट, और उसने बताया था पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ का, तो ये आपका आ जाता है बीस हज़ार। उसी तरह पैंतालीस लाख की सेल पर दो परसेंट का डिस्काउंट और जिसकी क्या कॉस्ट है पॉइंट एट्टी, तो ये आपका आ जाता है बहत्तर हज़ार। तो अगर हम कहें तो बीस हज़ार तो पहले भी था, इंक्रीमेंटल कॉस्ट कितनी हो गई हमारी बावन हज़ार। अब ये हमारी एट प्रेजेंट बावन हज़ार कॉस्ट आई। अब आपने देखा था पिछहत्तर हज़ार हमने पहले सेव कर लिया था, चार छः आठ वन बाद में, तो seventy nine six eight one हमने सेव किया बावन हज़ार लगा के, तो क्या ये प्रॉफिटेबल है? यस फ्रेंड्स, ये प्रॉफिटेबल है, तो हम ये पॉलिसी को चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप इसका प्रेजेंटेबल तरीके से, फ्रेंड्स एक ही मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि जब मैं ये पूरा वीडियो कंप्लीट कर दूंगा उसके बाद आप इसकी एक रिटर्न प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। ये नहीं कि सर आपने तो करवा ही दिया है अब हमारे को ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, because क्या होता है फ्रेंड्स, एग्जाम में आपके प्रेजेंटेशन मैटर करती है, ठीक है। तो मैं फोकस करता हूँ फ्रेंड्स, आपको प्रेजेंटेबल तरीके से उसको सॉल्व करना होगा। और प्रीवियस ईयर पेपर्स जो होते हैं क्वेश्चंस, वो फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनके फ्यूचर में भी आने के चांसेस रहते हैं। चलिए ई क्वेश्चन देख लेते हैं। ये बेसिकली आपका डिविडेंड से रिलेट करता है, ठीक है। तो क्या कहता है, the following information available in respect to return on investment, capitalisation rate देता है, अर्निंग पर शेयर दे दिया आपका, कहता है हमारे को वैल्यू ऑफ शेयर निकालना है, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ शेयर निकालने का आपका फॉर्मूला आपको पता होगा friends, price EPS minus one minus B, one minus B बोले तो रिटेंशन रेशियो जो आपका होता है, ठीक है ना। रिटेंशन रेशियो मतलब क्या हुआ, one minus B retention ratio is equal to dividend pay out ratio. तो जो आपने अर्न किया उसमें से डिविडेंड पे किया, ठीक है, divided by K E minus G, ठीक है। ये हमारा लॉजिक हो गया। अब इसमें हम इसको पुट कर देंगे वैल्यूज़ को, तो सिंपली हमारा आंसर आ जाएगा। मैं आपको एक बार करके भी दिखा देता हूँ जिससे आपको कोई इशू ना आए। तो अभी हमने अर्निंग कितनी करी है, अर्निंग हमारी है बीस रुपये, बीस रुपये की earning, dividend retention ratio point ninety का है, उसके बाद के ई पॉइंट ट्वेंटी दे रखी है, माइनस ग्रोथ, ग्रोथ नहीं दे रखा इन्होंने हमारे को, तो ग्रोथ का फॉर्मूला होता है friends B into R, retention ratio हमारे को दे रखा है पॉइंट नाइन्टी और आर दे रखा है हमारे को ट्वेल्व परसेंट। तो इसको फ्रेंड्स जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा शेयर की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं।
फ्रेंड्स अब देखिए आप जैसा देख रहे होंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टू में आपके चॉइस भी आती है, तो आप अगर देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स तो इसमें पाँच क्वेश्चन हमने अभी तक कर लिए हैं, ठीक है। अगर आप फोकस भी करेंगे तो 1.8 मिनट्स हमारे को देना होता है हर एक मार्क के क्वेश्चन के लिए। तो ऑन एन एवरेज अगर हमारा ये पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन था तो हमारा लगभग लगभग मतलब मोटा मोटा आप ट्वेंटी मिनट्स मान सकते हैं कि हमारे को देना होगा मैक्सिमम, ठीक है ना, उससे ज़्यादा नहीं। तो अब या तो आप तीन तीन नंबर के पाँच क्वेश्चन कर सकते हैं, या फिर वो बोलते हैं इंस्टीट्यूट कि आपको हम पाँच नंबर के तीन क्वेश्चन देंगे, ठीक है। ये थोड़े से बड़े क्वेश्चन होते हैं और वो आपकी चॉइस है फ्रेंड्स, आप उसको एनालाइज कर सकते हैं जो आपको पंद्रह मिनट मिलते हैं। ये प्रॉपर प्रोसीजर होता है कि आपको एनालाइज करने का, और ये प्रैक्टिस के लिए ही इंस्टीट्यूट ने दी है कि जिससे आप बिफोर एग्जाम इसको प्रैक्टिस कर सकें। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। आ, हम तो एग्जाम नहीं दे रहे हैं फ्रेंड्स, इसलिए सारे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है ना। आप उसको एग्जामिनेशन में स्किप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, Company X and Company Y are in the same risk class and are in identical in every respect except that Company X uses debt. बता दिया कंपनी एक्स और वाई बराबर है, बस कंपनी एक्स डेट यूज कर रही है, ठीक है। डेट का मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया इंटरेस्ट बर्डन होगा, और आपको पता है फ्रेंड्स इंटरेस्ट जो होता है वो आपका टैक्स सेविंग एक्सपेंस होता है। चलिए, while company Y does not, company Y नहीं यूज करती, the leverage firm इस साढ़े चार लाख डिबेंचर दे रखे हैं हमारे पास, ठीक है, दस परसेंट के हिसाब से, और both the firm earn twenty percent, बीस परसेंट का प्रॉफिट अर्न करती हैं ऑन their total assets. उन दोनों के पास टोटल असेट साढ़े सात लाख के हैं। Assume the perfect capital market है, रेशनल इन्वेस्टर्स है, ठीक है ना। रेशनल इन्वेस्टर्स का फ्रेंड्स मतलब होता है कि अगर प्रॉफिट ज़्यादा जहां भी दिखेगा वो शिफ्ट कर जाएगा। टैक्स रेट आपको दे दिया thirty five percent, capitalisation rate दे दिया। अब आपको क्या निकालना है, value of the company of X and Y using net income method, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं कैलकुलेशंस को थोड़ा सा अवॉइड करके आपको एक गाइडेंस दे दूंगा जिससे आप इसको सॉल्व कर सकें, और अगर कोई इशू आगा आएगी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं उसको आपको आंसर कर दूंगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें फ्रेंड्स, इन्होंने ऑपरेटिंग प्रॉफिट दे दिया हमारे को, ठीक है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट का दूसरा ही नाम होता है आपका ईबीआईटी। तो अगर हम लेकर चलें कंपनी एक्स कंपनी वाई, तो ईबीआईटी साढ़े सात लाख का बीस परसेंट कितना हो जाएगा आपका, डेढ़ लाख, ठीक है, ये भी डेढ़ लाख हो जाएगा। कंपनी एक्स में इंटरेस्ट बर्डन भी जाएगा, तो इंटरेस्ट बर्डन साढ़े चार लाख का दस परसेंट फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड आपने पे किया, एक लाख पाँच हज़ार रुपये बचा आपका। ये आपका आ गया ईबीटी। इसमें से आपने अर्निंग बिफोर टैक्स है ये आपका, उसमें से आपने टैक्स पे किया थर्टी फाइव परसेंट का, लगभग लगभग पैंतीस परसेंट है, तो ये कितना आ जाएगा छत्तीस हज़ार सात सौ पचास।
आ, ये कितना आ जाएगा आपका अड़सठ हज़ार दो सौ पचास। इसमें इंटरेस्ट बर्डन कुछ भी नहीं था तो ये आपका पंद्रह डेढ़ लाख ही आएगा। डेढ़ लाख पर आप पैंतीस परसेंट पे कर देंगे, बावन हज़ार पाँच सौ, इसको टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अब वैल्यू कंपनी एक्स और कंपनी वाई का अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना हो जाता है आपका अड़सठ हज़ार दो सौ पचास और सत्तानवे हज़ार पाँच सौ। अब ये क्या बोलता है हमारे को, इसमें कैपिटलाइजेशन रेट दे रखा था, कैपिटलाइजेशन रेट is fifteen percent. तो अगर हम ये अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट फिफ्टीन परसेंट है तो हमारी वैल्यू ऑफ इक्विटी कितनी आ गई, चार लाख पचपन हज़ार और छः लाख पचास हज़ार। तो छः लाख पचास और इसमें वैल्यू ऑफ डेट भी थी साढ़े चार लाख की, तो ये हो गया आपका नौ लाख पाँच हज़ार और ये सिर्फ छः लाख पचास हज़ार क्योंकि इसके पास डेट नहीं है। तो फ्रेंड्स ये आपकी वैल्यू आ गई और यही आपका सोल्यूशन है, ठीक है। चलिए कोई भी इश्यू हो फ्रेंड्स आप मुझसे पूछ सकते हैं, हो सकता है मैं आपको जल्दी भी लग रहा हूँ थोड़ा सा, because friends मेरा इंटेंशन ये भी है कि मतलब ये नहीं है कि आपके लिए कोई बहुत बड़ा वीडियो बना दूँ मैं, ठीक है ना। आपके एग्जामिनेशंस भी आ रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आपको ईच एंड एवरी क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो और कहीं ना कहीं अगर बिफोर एग्जामिनेशन आपको कोई डाउट रहता भी है तो आप उसको सॉल्व कर सकें, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन में I think dividend से related payment of dividend is not affect the, अच्छा ओके, जो एम एम मॉडल फ्रेंड्स कहता था कि आप डिविडेंड पे करो या नहीं करो, जो हमारा अ, क्या कहते हैं डिविडेंड वैल्यू ऑफ फर्म है वो चेंज नहीं होती। तो उसी को इन्होंने फ्रेंड्स जो आपका एजम्पशन है उसी का ये एक न्यूमेरिकल बना दिया गया और आपको दे दिया गया है। तो हम चेक कर लेते हैं क्या कहता है ये। X Limited belongs to a risk class for which the approximate capitalization rate is 10%. It currently has outstanding 2500 share दे रखे हैं हमारे को। The company is contemplating the declaration of dividend पाँच रुपये, ठीक है। At the end of the current financial year it expects that net income हमारी इतनी होगी and has a proposal for making new investment. पचास हज़ार की हमारे को इन्वेस्टमेंट भी करनी है, ठीक है। तो हमारे को वैल्यू ऑफ the firm निकालनी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, आपको अगर लॉजिक पता होगा तो आप कर सकते हैं। हमारे पास फ्रेंड्स प्राइस आज का प्राइस हमारे को दे रखा है सौ रुपये, ठीक है। तो P one plus D one एक ये फॉर्मूला अगर आपने मतलब पढ़ा हो कि अगर हम आज का प्राइस निकालना चाहते हैं तो जो भी हमारा आगे आने वाला प्राइस होगा और डिविडेंड होगा तो उसको हम आज डिस्काउंट कर देंगे तो आज का प्राइस आ जाएगा। हमारे को ये गिवन है, डिविडेंड गिवन है। अगर हम पहला लेकर चलते हैं ए पॉइंट मैं आपको लिख देता हूँ इसमें ए, ए में हमने लिख दिया डिविडेंड पेड, ठीक है। फिर दूसरे वाले में हम डिविडेंड not paid करके मैं आपको बता दूंगा, तो उसमें तो अब इसमें हम डिविडेंड पे करके प्राइस निकालेंगे। तो सबसे पहले आपका प्राइस आ जाएगा, डिविडेंड पे कर रहे हैं, डिविडेंड पाँच रुपये की बता रहा था, पाँच रुपये की डिविडेंड हो गई, ठीक है। और प्राइस आपका निकालना है, ये आपको हंड्रेड दे दिया, और कॉस्ट ऑफ इक्विटी आपका दे रखा था टेन परसेंट, तो वन प्लस पॉइंट टेन, ठीक है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा वन ज़ीरो फाइव प्राइस आ जाएगा। चलिए अब फ्रेंड्स ये कह रहा है वैल्यू ऑफ द फर्म निकालना है, तो इसमें फ्रेंड्स हमारे को ये भी पता होना चाहिए कि इन्वेस्टमेंट हमारे को करनी। अब क्वेश्चन आता है कि हमारे को इन्वेस्टमेंट करने के लिए अब डिविडेंड पे कर रहे हैं तो डिविडेंड पे करना है। अब हमारा खर्चा क्या है फ्रेंड्स, एक तो डिविडेंड हमारे को कमानी है, एक हमारे को इन्वेस्टमेंट के पैसे चाहिए, ठीक है। और अर्निंग हमारी कितनी है पच्चीस हज़ार, तो मतलब हमारे को मार्केट से पैसा उठाना पड़ेगा। अब मार्केट से कितना पैसा उठाना है, एक शेयर की प्राइस एक सौ पाँच रुपये है, तो वो हम निकाल लेते हैं। चलिए हमारे को पचास हज़ार रुपये तो इन्वेस्टमेंट करनी है, ठीक है, जिसमें से अ, अभी हम पच्चीस हज़ार रुपये कमा लेते हैं, माइनस डिविडेंड भी पे करनी पड़ेगी हमारे को पाँच रुपये के हिसाब से, तो पाँच रुपये के हिसाब से, और हमारे पास शेयर हैं पच्चीस सौ, तो हमारे को अभी कितना अमाउंट चाहिए लगभग लगभग आप बारह हज़ार पाँच सौ, बारह हज़ार पाँच सौ, एक तरीके से सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये चाहिए, ठीक है। और जब आप इसको एक सौ पाँच से डिवाइड कर दोगे तो ये आपके नंबर ऑफ़ शेयर्स आ जाएंगे। हमारे से नंबर ऑफ़ शेयर्स पूछे नहीं है, इसलिए हमने वो निकाला नहीं है, ठीक है। चलिए अब वैल्यू ऑफ फर्म की बात करते हैं। तो वैल्यू ऑफ फर्म कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स, बेसिकली अगर हम मैं बात करूं तो आपका अर्निंग माइनस इन्वेस्टमेंट प्लस अभी के जो शेयर हैं आपके पास, जो आप शेयर इशू करेंगे और उनका क्या प्राइस हो जाएगा एक साल बाद, उसको हम आज से वन प्लस आज डिस्काउंट कर देंगे, ठीक है। तो अगर हम निकालें, अभी अर्निंग है हमारी पच्चीस हज़ार माइनस इन्वेस्टमेंट चाहिए पचास हज़ार की, और शेयर का प्राइस कितना हो जाएगा हमारा, सैंतीस, सैंतीस हज़ार पाँच सौ, सैंतीस हज़ार पाँच सौ डिवाइडेड बाई एक सौ पाँच प्लस पच्चीस सौ शेयर हो जाएंगे हमारे पास। इनको मल्टीप्लाई कर देंगे एक सौ पाँच से, मल्टीप्लाई कर देंगे एक सौ पाँच से, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, इसको आप डिस्काउंट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका, सॉल्व करेंगे तो आपका ये आ जाएगा फ्रेंड्स ढाई लाख रुपए, ठीक है। चलिए उसके बाद अब हमारे को कहता है कि हम डिविडेंड पे करें ना करें हमारी वैल्यू ऑफ फर्म सेम रहनी चाहिए। तो अगला मेथड लेते हैं डिविडेंड not paid, नहीं पे करनी डिविडेंड हमारे को, तो नहीं पे करेंगे तो कितना आ जाएगा प्राइस, अभी हंड्रेड रुपीज़ है, डिविडेंड देनी नहीं है और वन प्लस टेन से डिस्काउंट करना है, तो हमारा प्राइस आ जाता है एक सौ दस रुपये, ठीक है। चलिए ओके, अब डिविडेंड पे नहीं करनी तो डिविडेंड का हमारा एक्सपेंडिचर नहीं होगा, और एक्सपेंडिचर नहीं होगा तो पचास हज़ार रुपये हमारे को खर्चा करना है, जिसमें से पच्चीस हज़ार हम खुद अरेंज कर लेंगे। तो पच्चीस हज़ार रुपये हम मार्केट से उठाएंगे पैसा, और जब मार्केट से उठाएंगे एक सौ दस रुपये के हिसाब से तो इतने शेयर्स इशू कर देंगे। और वैल्यू ऑफ फर्म क्या होता है आपका, आज टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आपका जो जितना हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय प्राइस, ठीक है, उसके बाद जो आपने अर्निंग करी माइनस इन्वेस्टमेंट। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं।
पच्चीस हमारे पास पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाई एक सौ दस प्लस कितना हो जाएगा हमारा, शेयर्स कितने थे, पच्चीस सौ शेयर पहले थे और शेयर्स का प्राइस कितना आया था अभी हमने निकाला था एक सौ दस रुपये, उसमें हम जोड़ देंगे आपकी अर्निंग पचास पच्चीस हज़ार की, माइनस कर देंगे पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका ढाई लाख रुपए ही आंसर आ जाएगा। तो हेंस प्रूव्ड फ्रेंड्स कि हमारी जो वैल्यू ऑफ फर्म है वो सेम रहती है, चाहे आप डिविडेंड दे या ना दे, ठीक है। बेसिकली अगर आपने फ्रेंड्स डिफरेंस देखा होगा तो वो शेयर प्राइस का ही डिफरेंस था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की डिमांड क्या है हम ये देख लेते हैं। Compute the after tax cost of equity and the debt and weighted average cost. Okay, तो weighted average cost of capital निकालनी है, जिसको आप के ओ के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो निकाल लेते हैं सबसे पहले। आपका आ जाता है, आपको ईपीएस दे दिया, डिविडेंड पे आउट रेशियो दे दिया, मार्केट प्राइस दे दिया, टैक्स रेट दे दिया, ग्रोथ रेट दे दिया और एडिशनल कैपिटल के बारे में भी आपको बता रखा है। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आ, सबसे पहले अगर हम मैं आपको बताऊं तो आपके पास देखिए जो हमारा केडी निकलता है, क्योंकि इसमें आपको देख रहे हैं आपका इन्होंने डेट भी बता दिया तो केडी निकालना पड़ेगा। और केडी क्या होता है इसमें हमारा इंटरेस्ट वन माइनस टैक्स, इस तरीके से कॉस्ट निकलती है, ठीक है। तो सिंपल तरीके से हम सबसे पहले केडी निकाल देते हैं। आ, इन्होंने कितना दे रखा है हमारे को, टेन परसेंट दे रखा है एंड दो लाख तक दस परसेंट देना होगा और पंद्रह परसेंट उससे ऊपर, ठीक है। चलिए कोई इशू नहीं है हमारा। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं cost, cost of debt ten percent debt की, तो दस परसेंट डेट की कितनी आ जाएगी आपका point ten one minus point three zero, और पंद्रह परसेंट डेट का कितना हो जाएगा आपका, पंद्रह परसेंट डेट का हो जाएगा one point three zero minus करेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका, दस में से ये हो जाएगा आपका सात परसेंट और ये आपका हो जाएगा लगभग लगभग टेन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो अब हमने interest minus one minus tax करके एक फॉर्मूला आफ्टर टैक्स कॉस्ट निकाल लिए, because क्यों, क्योंकि वो हमसे पूछ रहा था आफ्टर टैक्स कॉस्ट निकालने के लिए, ठीक है ना, आफ्टर टैक्स कॉस्ट निकालना है, ओके। चलिए तो अब हमारे पास के डी आ गया फ्रेंड्स। के ई की कॉस्ट उसने हमारे को K E K E K E K E K E growth rate हमारे को दे रखा है उसने, ठीक है, और डिविडेंड पे आउट रेशियो दे रखा है, ठीक है। तो अगर के ई नहीं दे रखा तो भी कोई इशू नहीं है, हम के ई को निकाल सकते हैं। हमारे पास फॉर्मूला होता है D one upon P zero plus growth का। तो ये फ्रेंड्स कुछ फॉर्मूलेज वगैरह हैं जो हमारे को एकदम दिमाग में क्लिक करनी चाहिए एज पर रिक्वायरमेंट हमारे को निकालने के लिए कि भाई अगर इक्विटी दे रखा है तो इक्विटी का फॉर्मूला लग जाएगा कॉस्ट निकालने के लिए। तो अब सबसे पहले के ई के लिए हमारे को डिविडेंड चाहिए। डिविडेंड पच्चीस परसेंट है और अर्निंग प्राइस तो पच्चीस परसेंट लगा देंगे, आठ रुपये का पच्चीस परसेंट दो रुपये हो जाएगा। प्राइस कितना है अभी आपका? प्राइस है प्राइस है अस्सी रुपये और ग्रोथ रेट हमारे को दे रखी है आठ परसेंट की। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा टेन पॉइंट फाइव परसेंट ठीक है। अब हमारे पास फ्रेंड कॉस्ट ऑफ इक्विटी आ गई, कॉस्ट ऑफ डेट आ गई, हमारे को अमाउंट ऑफ कैपिटल पता है। अब अमाउंट ऑफ कैपिटल पता है तो हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकाल लेंगे। चलिए, वो कह रहा है डेट है हमारे पास चार लाख रुपए का और दस परसेंट जो दो लाख रुपए तक का है दस परसेंट, तो मतलब जो बाकी का दो लाख है वो पंद्रह परसेंट पर है। तो इसी तरीके से हम निकाल लेते हैं। अगर तो हमारे को वेटेज एवरेज में दस लाख लेना है, छः लाख की इक्विटी हो गई, दो लाख दो लाख, और अगर हम वेट निकालें तो छः लाख साठ परसेंट कैरी आउट करता है, ट्वेंटी परसेंट कैरी आउट करता है, ट्वेंटी परसेंट कैरी आउट करता है। रेट परसेंटेज हमने निकाली ही थी फ्रेंड्स अभी सात परसेंट, और ये हो गया आपका टेन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है ना। ये फ्रेंड डेट का आया था, वो सेम सा आ रहा है तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये इक्विटी का अलग आया था और वो डेट का अलग है। तो जब आप इसका रेट इसको आप मल्टीप्लाई करवा देंगे, ठीक है ना, तो ये आपका ten point five, seven percent, ten point five, तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा नाइन पॉइंट एट परसेंट, जो कि आपकी weighted average cost of capital होगी, ठीक है। तो थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन हो जाता है, बट अगर आप प्रॉपर आंसर निकाल कर आएंगे फ्रेंड्स तो I am sure कि आपको पूरे फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी हो गया है। अब सॉल्यूशन वगैरह अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं अगर आपको कंफ्यूज हो तो वो भी आप देख सकते हैं, नहीं तो मैंने उसको सॉल्व करवा ही दिया है, कहीं ना कहीं आपको इशू कोई नहीं आएगा। तो ये तो चलिए थ्योरी हो जाता है। अगर अच्छा फ्रेंड्स, हाँ एक चीज़ और है फ्रेंड्स, अगर आपको कोई इशू आ रहा है थ्योरी वगैरह में तो वो मुझसे आप पूछ सकते हैं अलग से, अगर रिक्वायरमेंट होगी तो। इसी तरीके से फ्रेंड्स, जैसे अभी तो मैंने आपको दिसंबर 2018 का सॉल्व करवाया है, मैं आगे आपके लिए इसी तरीके से दिसंबर जून 19 का, दिसंबर 19 का ये सोल्यूशन लेकर आ जाऊंगा। बट उसकी सिर्फ एक कंडीशन ये होगी कि आपका जो रिस्पॉन्स होगा इस वीडियो का वो उस पर डिपेंड करता है। अगर आपने इसको अच्छा रिस्पॉन्स दिया होगा तो मैं श्योरिटी के साथ आपके लिए वो वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका फोर, ये भी न्यूमेरिकली है, ये हम डिस्कस कर लेते हैं किस चीज़ से रिलेटेड है और ये बेसिकली कितने मार्क्स। देखिए फ्रेंड्स, ये आठ नंबर का क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। तो मतलब जो क्वेश्चन नंबर फोर आता है हमारा उसमें आठ नंबर का और सात नंबर का क्वेश्चन आता है, तो बेसिकली पंद्रह नंबर का हो गया।
पढ़ लेते हैं क्वेश्चन, इसमें क्या कहता है, maximum permissible bank Tandon committee के नॉर्म्स लगवा रहा है, वो भी सेकंड मेथड में। सेकंड मेथड में आपको फ्रेंड्स पता है ना, current assets minus current liability, वो जो हम पच्चीस परसेंट वाला निकालते हैं, ठीक है ना, वो सॉरी टोटल करंट असेट्स में जब हम करंट असेट्स का ट्वेंटी फाइव परसेंट माइनस रखवा लेता है वो, उसके बाद करंट लाइबिलिटी माइनस करता है और फिर कहता है कि ये मैक्सिमम परमिसेबल बैंक फिनांस है, ठीक है ना। चलिए मतलब ये एक रिक्वायरमेंट मैंने आपको बता दी कि इस तरीके से हम इसको कैरी आउट करेंगे। थोड़ा सा आठ नंबर का क्वेश्चन है फ्रेंड, तो लेंदी तो होगा, आ, हम ट्राई करेंगे। अगर मुझे इसका आंसर आपको ओरली वैसे समझाना होगा तो मैं कोशिश करूँगा। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके बाद अगर जरूरत पड़ेगी तो इसका सॉल्यूशन यूज़ कर लेंगे, जिससे कि आपकी एक अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी। चलिए, X limited plans to manufacture and sells 400 units of electric appliances बेचती है और 600 रुपये के हिसाब से the ratio of cost to selling price are as follows, कि अभी जो हम 600 रुपये का एक इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस बेचते हैं और उसकी कितनी यूनिट्स बेचते हैं, 400 यूनिट्स, 30 परसेंट कॉस्ट है, 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट, पाँच परसेंट, ये कॉस्ट बता दी। और फिक्स्ड ओवरहेड्स की इन्होंने बता दिया चार लाख बत्तीस हज़ार का है। The following norms are maintain for the inventory management. और रॉ मटेरियल तीस दिन रहता है, पैकिंग मटेरियल पंद्रह दिन रहता है, फिनिश गुड्स डेढ़ सौ यूनिट्स रहते हैं, वर्क इन प्रोग्रेस सात दिन रहती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर मैंने आपको जैसे बताया था तो टोटल करंट असेट, तो सबसे पहले हमारा रिक्वायरमेंट क्या होगा कि हमारे को टोटल करंट असेट निकालना होगा, फिर हमारे को निकालना होगा भाई करंट असेट्स में, फिर हमने इसमें करंट असेट्स तो शामिल कर ही लेंगे, उसके बाद करंट लाइबिलिटीज़ क्या है वो निकालना होगा, और जब हम इसको निकाल लेंगे तो हमारा मैक्सिमम परमिसेबल बैंक फाइनेंस आ जाएगा। तो ये हमारा एक माइंड मैप इसे आप बोल सकते हो, ठीक है ना, कि भाई हमारे को यहाँ तक पहुँचना है, और वो भी कोशिश, क्योंकि कभी कभार फ्रेंड्स जब हम फिगर्स पढ़ते हैं तो हमारा दिमाग थोड़ा सा उलझ सा जाता है कि यार अब आगे इसको कैरी आउट कैसे करना है। तो मैंने आपको एक मोड बता दिया कि आपको कंफ्यूज नहीं होना कहीं भी, ठीक है ना, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपके पास प्रेशर भी बहुत होता है। मैं उस चीज़ को, because मैंने वो सब चीज़ें फ्रेंड्स फेस करी हैं, इसलिए मैंने आपको बताया है, ठीक है ना। चलिए तो आगे चलते हैं, अब अदर डिटेल्स पढ़ लेते हैं। अदर डिटेल्स में क्या कहता है, क्रेडिट सेल्स हमारी अस्सी परसेंट है जो कि टोटल सेल्स की है, बाकी ट्वेंटी परसेंट कैश सेल्स होगी, ठीक है। तीस दिन का क्रेडिट लेते हैं, क्रेडिटर्स जो इनसे हम माल खरीदते हैं उनको हम इक्कीस दिन का वर्किंग डेज का पीरियड, मतलब इक्कीस दिन बाद पैसे देते हैं। उसके बाद ओवरहेड एक्सपेंसेस पंद्रह दिन बाद देते हैं। कैश रिक्वायरमेंट दस परसेंट है of total current asset, cash balance इसमें नहीं है। वर्किंग डेज हमारे को दे दिए तीन सौ दिन लेकर चलना है फ्रेंड्स। अब इस चीज़ पे फ्रेंड्स बहुत फोकस करिएगा, अगर क्वेश्चन हमारे को दे देता है तीन सौ दिन या तीन सौ पैंसठ दिन या तीन सौ साठ दिन, तो फ्रेंड्स हमारे को वही फिगर यूज़ करनी होगी, ठीक है। हमारे को कहीं भी ये फोकस नहीं करना कि फ्रेंड्स हमारे को जो क्वेश्चन का डेटा है उसको मोस्ट मोस्ट प्रायोरिटी देनी है, ठीक है ना। कभी कभार हम जल्दबाजी में उसको इग्नोर कर देते हैं, तो वो हमारे को नहीं करना होगा। डिग्री ऑफ कंप्लीशन दे दिया हमारे को हंड्रेड परसेंट रॉ मटेरियल का and fifty percent for the other expenses.
Calculate the net working capital required and the maximum permissible bank finance under the second method, ये हमने पढ़ ही लिया था, ठीक है। तो अब इसका फ्रेंड्स सबसे पहले हमारे को करंट एसेट्स निकालना होगा, ठीक है ना। टोटल करंट एसेट्स, तो टोटल करंट एसेट्स में आपका क्या क्या आएगा फ्रेंड्स, हम क्वेश्चन से ही देख लेते हैं। सबसे पहले रॉ मटेरियल आएगा, पैकिंग मटेरियल आ जाएगा, वर्क इन प्रोग्रेस आ जाएगा आपका। वर्क इन प्रोग्रेस बेसिकली क्या होता है, जिस ऐसा माल, देखिए फ्रेंड्स, एक तो होता है रॉ मटेरियल, एक होता है वर्क इन प्रोग्रेस और एक होता है फिनिश गुड्स, ठीक है ना। तो कुछ माल रॉ मटेरियल की स्टेज पे है, कुछ माल वर्क इन प्रोग्रेस की स्टेज में है और कुछ माल हमारा फिनिश गुड्स बनकर तैयार हो गया। उसी का ही इसने ये सब चीज़ें बताई हैं। तो रॉ मटेरियल में रॉ मटेरियल है और पैकिंग मटेरियल है। वर्किंग प्रोग्रेस में इसने बताया था कि हमारा रॉ मटेरियल तो हंड्रेड परसेंट लग जाता है और लेबर एक्सपेंसेस वगैरह जो भी है वो पचास परसेंट लगते हैं, ठीक है। उसके बाद फिनिश गुड्स में डेढ़ सौ यूनिट बताई थी, तो इसी से हमारा और फिनिश गुड्स आ जाएगा। फिनिश गुड्स के बाद आपका जो भी आपका वर्किंग कैपिटल है, डेटर्स वगैरह, वो भी आपका एसेट हो जाएगा क्योंकि आपने सेल कर दी, क्रेडिट सेल है, ठीक है। फिर उसमें कैश जोड़ देंगे तो ये आपका टोटल करंट एसेट आ जाएगा। चलिए फिर ये तो आ गया आपका टोटल करंट एसेट। उसके बाद हमारे को चाहिए करंट लाइबिलिटीज़, तो करंट लाइबिलिटीज़ जिनको आपको पेमेंट करनी होगी, तो पेमेंट आपको किस किस को करनी है, पेमेंट आपको जिससे माल खरीद रहे हो उसकी पेमेंट करनी है, पैकिंग मटेरियल खरीद रहे हो, लेबर के एक्सपेंसेस है, फिक्स ओवरहेड्स है, तो वो सारी कॉस्ट आपकी करंट लाइबिलिटीज़ में आ जाएगी। उसको माइनस कर देंगे तो आपका नेट वर्किंग कैपिटल भी बोल सकते हैं आप उसको, ठीक है ना, और या फिर आप उसको बोल सकते हैं difference between current assets and current liability. तो अब आगे मैं कोशिश करता हूँ कि आपको थोड़ा सा इसको क्वेश्चन से मैं आपको आंसर से समझा ज़्यादा अच्छे से पाऊँगा, ठीक है ना। तो अच्छा, एक चीज़ और नोटिस कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ये जो क्योंकि क्या होता है हम थोड़ा सा जल्दबाजी में इग्नोर कर देते हैं, चार सौ यूनिट्स फ्रेंड्स दे रखा है पर मंथ, ठीक है ना, और हम जो डेटा बनाएंगे वो पर एनम के हिसाब से बनाएंगे, तो हमारे को जहाँ भी होगा मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करना होगा, ठीक है ना। चलिए तो अब हम शुरू करते हैं। अब क्वेश्चन को हमारे को थोड़ा सा ना रेफर करना पड़े इसलिए मैंने थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब देखिए रॉ मटेरियल की कॉस्ट निकाल ली, ठीक है। रॉ मटेरियल हमारा कैसे लग रहा था, तीस परसेंट बता रहा था, वो तीस परसेंट रहता है, तो जितने की हमारी सेल है, ठीक है ना, अड़तालीस सौ यूनिट कैसे आई आपकी, चार सौ यूनिट पर मंथ के हिसाब से बारह, अड़तालीस सौ इंटू छः सौ रुपये के हिसाब से तीस परसेंट, तो इस तरीके रॉ मटेरियल निकाल लिया, पैकिंग मटेरियल, डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट एक्सपेंसेस और फिक्स्ड ओवरहेड आपने निकाल दिया, तो चार लाख बत्तीस हज़ार आपको दे रखा था, तो टोटल कॉस्ट आ गई आपकी इतनी। चलिए टो, टोटल कॉस्ट निकाल ली। उसके बाद हमारी सेल्स कितनी है, सेल्स आपकी अड़तालीस सौ के हिसाब से, तो आपने प्रॉफिट की फिगर निकाल ली, ठीक है। अब इसका क्या यूज़ है क्या नहीं है वो अभी हम आगे चेक करेंगे, ठीक है ना। अभी हम चलते हैं आगे।
चलिए उसके बाद हमारा आ जाता है आपका करंट असेट्स। सबसे पहले अगर हम चाहें तो उसको अभी इग्नोर करते हैं, हम करंट असेट्स शुरू करते हैं जहाँ से हमने डिस्कस किया था। रॉ मटेरियल उसने बताया था तीस दिन का रहता है, पैकिंग मटेरियल पंद्रह दिन का रहता है, वर्किंग प्रोग्रेस में हंड्रेड परसेंट मटेरियल का ले लेते हैं, ठीक है। और जो लेबर एक्सपेंसेस वगैरह है वो फिफ्टी परसेंट रहता है, तो लेबर एक्सपेंसेस फिफ्टी परसेंट हमने ले लिया। सिंपल सी फ्रेंड्स कैलकुलेशन है, ठीक है ना। तो जब आप निकालेंगे फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स डेढ़ सौ यूनिट रहती हैं तो इक्कीस लाख साठ हज़ार का है। तो जो अब फ्रेंड्स अगर आप देख रहे हैं कि उसका जो हमने आगे ये प्रॉफिट वाला पड़ा था वो कहाँ यूज़ आएगा वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। अब जैसे फिनिश गुड्स की कॉस्ट निकालनी थी इक्कीस लाख साठ हज़ार, तो जो हमारी फिनिश गुड्स की कॉस्ट थी वो यहाँ से आ जाती है इक्कीस लाख साठ हज़ार की, जो कि हमने नीचे यूज़ करी है, ठीक है ना। तो उसको आप वर्किंग नोट भी बना सकते हो। मेन आंसर जो आपका है वो ये है फ्रेंड्स, जो हमारा क्वेश्चन ने डिमांड करी है। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप ज़्यादा से ज़्यादा वर्किंग नोट्स बनाइए, क्योंकि स्टेप वाइज मार्किंग होती है फ्रेंड्स, तो जितने ज़्यादा आप वर्किंग नोट्स बनाएंगे उतने ज़्यादा आपको मार्क्स मिलेंगे। तो अभी हम इसको नहीं देखते हैं, सबसे पहले करंट असेट्स निकाल लेते हैं। फिनिश गुड्स आ गया था हमारा, डेटर्स हमारा तीस अस्सी परसेंट सेल थी क्रेडिट की, बीस परसेंट तो कैश ही थी, तो टोटल करंट असेट आ गया। और कैश बैलेंस क्या कह रहा था, दस परसेंट रहता है, तो दस परसेंट आपने इसका ले लिया, तो ये आ गया आपका टोटल करंट असेट्स। चलिए करंट लाइबिलिटीज़ निकाल लेते हैं। करंट लाइबिलिटीज़ में आपको जिन जिन को पेमेंट देनी है, रॉ मटेरियल वालों को, पैकिंग मटेरियल को, एक्सपेंस वालों को, ठीक है ना, ये पेमेंट देनी है, आपने इसका टोटल कर लिया। अब हम अपने फॉर्मूले पे आ जाते हैं। टोटल करंट असेट्स जो अभी हमने निकाला था, माइनस कर देंगे पच्चीस परसेंट जो टंडन कमेटी के नॉर्म्स मानती है कि उतना आपको फाइनेंस नहीं मिलेगा। अब आपने फिर ये नेट आ गया आपका, जो उसके माइनस करने के बाद फिर करंट लाइबिलिटी जितना है उसको हम माइनस कर देंगे, तो उसके बाद जो ये जो बैलेंस बनता है कि आपको इतना मैक्सिमम फाइनेंस हो जाएगा, ठीक है। और वर्किंग नोट्स वगैरह में फ्रेंड्स, अब जैसे हमने सेलिंग प्राइस लेकर किया उसी तरीके से आप एट कॉस्ट प्राइस भी लेकर चल सकते थे, उसमें कोई इशू नहीं है, बट कोशिश करिएगा एक ही आप मेथड उसको अपनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। डेटर्स में वो कह रहा है कि हमने सेलिंग प्राइस ले रखा है ये वाला, ठीक है, तो क्योंकि ये गिवन था इसलिए इन्होंने बोला है सेलिंग प्राइस लिया है, ठीक ठीक है। चलिए तो हमारा ये वाला क्वेश्चन हो गया है। सेकंड क्वेश्चन, हाँ यस, सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास। ये फ्रेंड्स आपका कैपिटल बजटिंग से है, ठीक है ना। कैपिटल बजटिंग से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा हुआ है और बेसिकली जितना मैं देख रहा हूँ इसको ओल्ड मशीन, ठीक है ना, और कहीं ना कहीं ओल्ड मशीन न्यू मशीन के बारे में, हाँ न्यू मशीन, तो इसका मतलब क्या हो गया कि new machine versus old machine की बात कर रहा है फ्रेंड्स कि क्या हम न्यू मशीन को लें या फिर ओल्ड मशीन को ही कैरी आउट करें, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स दोनों के अपने अपने प्रोस एंड कॉन्स होते हैं। न्यू मशीन लेंगे तो उसका रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस वगैरह कम होता है, ओल्ड मशीन लेंगे ओल्ड और न्यू मशीन लेंगे तो आपका पुरानी मशीन बिक जाएगी, उसकी कमाई हो जाएगी, और ओल्ड मशीन कैरी आउट करेंगे तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट ज़्यादा होगी, और न्यू मशीन लेंगे तो वेरिएबल कॉस्ट कम होगी। तो यही फंडामेंटल हम इसमें लगा के इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन पढ़ते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले X limited has a machine having an additional life of five years, पाँच साल की मशीन है which cost दो लाख रुपए अभी, ठीक है ना, और उसकी बुक में वैल्यू है अस्सी हज़ार रुपये। चलिए, अ न्यू मशीन कॉस्टिंग चार लाख इज़ अवेलेबल, जो नई मशीन आएगी वो हमारी चार लाख रुपए की आएगी, ठीक है ना, और इट्स कैपेसिटी सेम है, वो भी पाँच साल ही चलेगी, it's means, और प्रोडक्शन वगैरह भी सेम ही रहेगा, it means it will be a saving in variable cost, और पर वो एक लाख चालीस हज़ार रुपये हमारी बचा देगी। अब फ्रेंड्स कमाई होगी, इसका मतलब क्या हुआ, एक लाख चालीस हज़ार रुपये तो कमाएगी, पर अब जो हमारी कमाई होगी उस पर हमारा टैक्स भी लगेगा। अगर टैक्स रेट दे रखा होगा तो हम उसको आगे डिडक्ट कर लेंगे, उसमें से चेक कर लेंगे पहले। Life of the machine five years है, ठीक है, स्क्रैप वैल्यू चालीस हज़ार, the rate of income tax is forty six percent. तो अगर एक लाख चालीस हज़ार बचेंगे तो उसमें से छियालीस परसेंट तो टैक्स ही चला जाएगा। चलिए, the rate of income tax forty six percent हो गया। The company not make an investment if the yield is less than twelve percent. और कंपनी इन्वेस्टमेंट नहीं करती अगर उसे बारह परसेंट से कहीं कम मिल रहा होता है इंटरेस्ट, तो the old machine if sold today will realise twenty thousand, और अगर हम ओल्ड मशीन आज बेच देंगे तो बीस हज़ार रुपये हमारे को मिल जाएगा। Okay, will and will have no salvage value if sold at at the end of the five years. अगर आप उसे बेच दोगे आज तो बीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे, नहीं तो पाँच साल बाद उसका कुछ भी नहीं मिलेगा। और एक्स लिमिटेड है फ्रेंड्स, आपसे पूछ रही है क्या कि हम रिप्लेस करें या नहीं। तो फ्रेंड्स सिंपल सी बात है, अब हमारे को इसमें अगर आप इसमें अब मुझसे फॉर्मेट पूछेंगे तो फ्रेंड्स मैं इसको मेथड्स तो काफ़ी होते हैं, बट अगर मैं एनपीवी मेथड इसके लिए प्रेफर करूंगा, जो कि क्या होता है PVCI minus PVCO, basically present value of cash inflow minus present value of cash outflow, ठीक है। और अगर एनपीवी पॉजिटिव आती है तो हम बेसिकली रिप्लेस कर देंगे, और नेगेटिव आती है तो नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब कोशिश करिएगा, मैं इसको सोचता हूँ आपको इसको भी थोड़ा सा वैसे बड़ा ही क्वेश्चन है, चलो मैं आपको इसको सोल्यूशन ही करवा देता हूँ, आपका टाइम नहीं लगेगा ज़्यादा। सोल्यूशन, हाँ सबसे पहले तो जैसा कि अभी हमने देखा था फ्रेंड्स, हमारे को अगर नई मशीन लेते हैं, सबसे पहले तो न्यू मशीन अगर हम लेते हैं तो हमारा चार लाख रुपए का खर्चा है, पर ओल्ड मशीन हमारी बीस हज़ार की बिक जाएगी, जो भी आपने पढ़ा था। तो हमारा जो आज नेट एक्सपेंस लगेगा वो कितना लगेगा, तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है। अभी आपने देखा था, मुझे लगता है एक बार मैं दिखा दूं आपको, ये देखो ये बोल रहा है बीस हज़ार का आज बिक जाएगा, और अगर ओल्ड मशीन को चलाओगे तो पाँच साल बाद कुछ नहीं मिलने का। तो अभी अगर आपको बदलना है तो बदल लो, चलिए ठीक है। फिर कैश इनफ्लो की बात करते हैं, ये तो हो गया हमारा पीवी C O P V C O चलिए, ठीक है। आ, इसमें जब अभी हम present value annuity factor table से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा नेट जो आ जाएगी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। वो उसको हम एक साथ ही मल्टीप्लाई कर देंगे अगर ज़रूरत पड़ेगी तो, नहीं तो ये तो वैसे भी आज की कॉस्ट है, प्रेजेंट वैल्यू आज जो हम खर्च कर रहे हैं तो इसका तो वन ही है फैक्टर, तो तीन लाख अस्सी हज़ार इंटू वन भी करेंगे तो भी वही आएगा। चलिए, तो सबसे पहले हम सेविंग इन वेरिएबल कॉस्ट जो मैंने आपको बताया था एक लाख चालीस हज़ार की कमाई होगी तो उसमें से चौंसठ परसेंट तो छियालीस परसेंट हमारा टैक्स कट जाएगा, तो पिछहत्तर हज़ार छः सौ रुपये का आपका सेविंग होगी, ठीक है। उसके बाद ये सेविंग आपको पाँच साल तक मिलेगी, यह तो है नहीं कि भाई सिर्फ एक साल ही मिलेगी, तो पाँच साल तक मिलेगी, तो उसकी वैल्यू आप present value annuity factor table जो आपके क्वेश्चन पेपर में गिवन होती है लास्ट में। अब मैं फ्रेंड्स ये अज्यूम करके चलता हूँ कि आपको ये सब पढ़नी आती होगी, ठीक है, तो उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका ये पूरा पाँच साल की सेविंग आ जाएगी, ठीक है। चलिए उसके बाद अच्छा, अब ये चालीस हज़ार किस बात का कह रहा है, ये देखिए जो मशीन आप खरीदेंगे, और कहाँ क्वेश्चन हमारा, हाँ ये रहा, जो आप मशीन खरीदेंगे, हाँ जो आप मशीन खरीदेंगे the life of the machine उसकी क्या होगी, चालीस हज़ार रुपये होगी। तो चालीस हज़ार की वो बिकेगी भी, पाँच साल बाद बिकेगी, तो उसकी हम प्रेजेंट वैल्यू ले लेंगे पाँच साल बाद वाली। तो जो ये होता है फ्रेंड्स, ये तो एन्युटी फैक्टर होता है, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर, और ये होता है आपका प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, ठीक है ना। ये तो एनुअल होगा और ये सिर्फ एक ही बार होगा हमारा, तो चालीस हज़ार का खर्चा एक ही बार होगा। ये आ जाता है आपका टोटल प्रेजेंट वैल्यू। इसमें से हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट माइनस कर दिया तो हमारा एनपीवी क्या आ गया फ्रेंड्स, नेगेटिव आ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि ये प्रपोजल हमारे लिए एफिशिएंट नहीं है, मतलब कि ये हमारे लिए नुकसान का सौदा रहेगा। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, since the NPV of the new machine is negative the company should not replace the existing machine, उसको ही एग्जिस्टिंग मशीन को ही उसको कैरी आउट करना चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर आप देख रहे होंगे तो आ, हमने अब तक 45 मार्क्स का डिस्कस कर लिया है, जिसको तकरीबन कायदे से अगर हम one eight one point eight minutes के हिसाब से देखें तो 80 मिनट्स लगने चाहिए थे, ठीक है ना। और तकरीबन I think forty fifty minutes हो गए हैं हमारे को, ठीक है ना। बट मैं उसको समझाते समझाते भी आपको करा है, तो अगर आप उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे तो I am damn sure कि आप उसको 80 मिनट्स के अंदर अंदर आप अपने 30 मार्क्स जो कि आपके बहुत प्रीशियस होते हैं वो आप सिक्योर कर सकते हैं, और फिर थ्योरी में भी आपको उसे करने से कॉन्फिडेंस बढ़ता है। अच्छा फ्रेंड्स, अब आप मुझे जो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं अपने इश्यूज़ वगैरह, ठीक है ना, कौन से और गाइडलाइन आंसर्स का आपका सोल्यूशन आपको रिक्वायर्ड है, किसमें आपको दिक्कत आ रही है, ठीक है ना फ्रेंड्स। और कुछ मैं आपसे इसमें टिप्स भी शेयर करना चाहूँगा, ठीक है ना, कि बेसिकली ये जो गाइडलाइन आंसर्स हैं इसका क्या मोटिव है एक तरीके से। एक तो फ्रेंड्स जो भी टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है ना, उसके बारे में एक पैटर्न होता है, वो आपको पता चल जाता है। इन गाइडलाइन आंसर्स को करने का फ़ायदा ये होता है, ठीक है ना। और अगर कोई क्वेश्चन इन फ्यूचर रिपीट होता है तो आपको उसका बेनिफिट मिल जाता है, ठीक है ना, because you are doing more hard work than others. एक क्वेश्चंस की लेवल की डिफ़िकल्टी के बारे में आपको पता चल जाता है, इजी है, मीडियम लेवल का है या डिफ़िकल्ट, किस किस तरह के लेवल के क्वेश्चन पूछते हैं। आप जब घर पे प्रैक्टिस करेंगे तो आप टाइम मैनेजमेंट की स्किल्स आपकी जनरेट हो सकती है, ठीक है ना। तो कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर्स, ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशंस अगर आप कर सकें, ठीक है ना। और देखने से भी और मतलब करने से भी बहुत अच्छा फ्रेंड्स बात बनती है। और मैं तो ये फ्रेंड्स फोकस करता हूँ कि आप अगर अच्छे से भी लिखते होंगे तो आपकी फ्रेंड्स हैंड राइटिंग भी इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है ना। आप एग्ज़ाम से पहले अपनी एक स्ट्रेटजी बना सकते हैं। और अब तो ये नया सिलेबस है तो 2020 ऑनवर्ड्स अभी आपके एग्ज़ाम आने भी वाले हैं एंड देन 2021 में भी हैं, ठीक है। तो आप एक अच्छे से अपनी स्ट्रेटजी बनाकर कि भाई मुझे किस तरीके से कैरी आउट करना है पार्ट वन, पार्ट टू, मैं उसके डिटेल में तो नहीं जाऊंगा कि पार्ट वन टू, पार्ट वन में आपके कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, पार्ट टू में कितने हैं, नहीं तो मैं उसको भी डिस्कस कर सकता हूं, बट अनलेस फ्रेंड्स अदरवाइज आपका वीडियो थोड़ा सा बड़ा बन जाएगा और ठीक है ना। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा अब आप इस चीज़ पे फोकस करिएगा और प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे बताइएगा, इसको आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ठीक है ना, अगर आपको अच्छा लगता है ये। और अगर आपको आगे भी कोई रिक्वायरमेंट होगा तो आप मुझे बताइएगा, फिर मैं आपके लिए बताऊँ बनाऊंगा वीडियो, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलिए friends, God bless you all, best of luck for your exams, ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके बाय बाय।